पड़ोसी राज्य केरल में नेफ़ा से पांच लोग संक्रमित हुए हैं और दो की मौत हो गई है। साथ ही एक नौ साल के बच्चे को वेंटिलेटर पर रखा गया था। प्रदेश की जनता इससे सावधान रहे इसलिए मुख्यमंत्री ने ये घोषणा जारी की है। केरल में एक नर्स जो पहले नीफा मरीज का इलाज कर रही थी, उसकी नीफा संक्रमण से मृत्यु हो गई। केरल सरकार ने उसे सम्मानित किया है। जानवर से इंसान और इंसान से इंसान में फैल रही इस बीमारी के चलते केरल सरकार ने अपने राज्य में एहतियाती कदम उठाए हैं। इस संबंध में कर्नाटक सरकार ने राज्य के लोगों को नीफा संक्रमण से सावधान रहने के लिए एक अधिसूचना जारी की है। ऐसे में अगर आपके आसपास किसी को भी बुखार, सिर दर्द, उल्टी, सांस लेने में तकलीफ जैसे लक्षण हो तो आपको तुरंत स्वास्थ्य केंद्र जाकर डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इस जानकारी को अपने ग्रुप में शेयर करें, सब्सक्राइब और लाइक करना न भूलें। धन्यवाद।